हेलो स्टूडेंट, आज हम Fossil plant की Fossil plants की श्रृंखला में पढ़ेंगे Cladoxylon. हमने सबसे पहले पढ़ा था राइनिया, फिर राइनिया के बाद हमने पढ़ा कैलेमाइटिस, कैलेमाइटिस के बाद पढ़ा लेपिडोडेंड्रॉन और आज हम पढ़ेंगे Cladoxylon. नाम पर ध्यान दें, ये नाम आप जितनी बार सुनेंगे तभी आपको याद रहेंगे। तो आपके कोर्स में फर्स्ट ईयर में चार Fossil plant हैं टेरिडोफाइट के। तो आज हम चौथा जो हमारा प्लांट है Cladoxylon, उसके बारे में पढ़ेंगे। Cladoxylon एक प्रिमिटिव फर्न है। कैसा फर्न है? प्रिमिटिव फर्न, मतलब हम ये कह सकते हैं कि ये सबसे अधिक पुराना फर्न है। और जो Fossil plant होते हैं ये पूरा का पूरा कोई आपको प्लांट नहीं मिलता। ये पहले भी अपन डिस्कस कर चुके हैं कि कभी प्लांट का कोई पार्ट मिलता है, कभी जैसे कि प्लांट का स्टेम मिल गया, ये जैसे कभी इसके लीफ मिल जाएंगी, कभी स्पोरेंजिया मिल गया। ये देखिए, ये जो फॉसिल है ये Cladoxylon का बना हुआ है और इस चित्र में आपको ये फॉसिल बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रहा है। दिख रहा है ना क्लियर? बिल्कुल। इस पर ये जो अंकित डायग्राम है ये Cladoxylon का फॉसिल है, बहुत क्लियर दिख रहा है। और ऐसा कहा गया है कि इस प्लांट का पूरा जो रिकंस्ट्रक्ट किया गया इसके एकमात्र एक ही इसका स्पेसिमेन मिला था और उसके आधार पर ही इसको जो है रिकंस्ट्रक्ट किया गया कि ये प्लांट Cladoxylon है। यदि हम Cladoxylon का क्लासिफिकेशन देखें, इसके सिस्टमेटिक पोजीशन, सबसे पहले हम बात करेंगे systematic position of Cladoxylon. Division Pterophyta और फिलिकोफाइटा। टेरिडोफाइटा के जो चार डिवीज़न हैं उसमें टीरोफाइटा या फिलिकोफाइटा सबसे विकसित डिवीज़न है। और इसका जो मुख्य लक्षण होता है, इसकी लीफ बड़ी-बड़ी होती हैं, जिनको हम गुरु कहते हैं, गुरुपर्णी लीफ या मेगाफिलस लीफ कहते हैं। क्या कहते हैं? मेगाफिलस लीफ। और टेरोफाइटा के जो मेंबर्स होते हैं इनका एक मुख्य लक्षण तो ये हो गया कि बड़ी-बड़ी लीफ है और लीफ के नीचे की सतह पर स्पोरेंजियम विकसित होते हैं। कहाँ पर? लीफ के नीचे की सतह पर।
इसकी क्लास है प्राइमोफिलिकोप्सिडा। प्राइमोफिलिकोप्सिडा के जितने भी प्लांट हैं, अब सभी प्लांट एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, मतलब अब नहीं मिलते। पहले ये प्लांट थे और अब नहीं पाए जाते। इनका जो प्लांट का शरीर होता है थोड़ा छोटा होता है और प्लांट के ऊपर वाले सरफेस पर टर्मिनल पर स्पोरेंजियम लगे होते हैं और ये प्लांट होमोस्पोरस होते हैं। होमोस्पोरस अर्थात सम समबीजाणुक होते हैं कि इन प्लांट में एक ही तरह के स्पोरेंजियम होते हैं। ऑर्डर है क्लैडोजाइलल, ऑर्डर है क्लैडोजाइलल्स। इसके सभी सदस्य डिवोनियन युग में मिलते थे, अभी नहीं है, आपको बताया ना एक्सटिंक्ट है, तो इसके सदस्य कहाँ कब मिलते थे? डिवोनियन युग में। जो स्टेम है वो डाइकोटोमसली ब्रांच्ड है, द्विभाजी, और पत्तियाँ बहुत छोटी छोटी हैं और स्पोरेंजियम जो है पत्तियों के ऊपरी भाग पर लगे रहते हैं। ये कहाँ ये कब पाया गया था? ये found in upper Devonian period. Cladoxylales जो है इसका एकमात्र ही, क्लैडोजाइलल्स का एकमात्र जीनस जो है Cladoxylon है और Cladoxylon इसका एक ही जीनस है। और ये कब मिला था? Found in the upper Devonian period से लेकर ये कार्बोनिफेरस पीरियड तक बहुत अधिक मात्रा में पाए जाते थे। और हम कह सकते हैं कि ये जो Cladoxylon है ये सबसे प्रिमिटिव फर्न प्रजाति कही जा सकती है कि सबसे पहले Cladoxylon जो है पृथ्वी पर था। और हम चूँकि ये डाइकोटोमसली ब्रांच्ड होता है, अभी अपन ने ऊपर बताया था आपको कि क्लैडोजाइलल्स के जो तना होता है वो कैसा होता है, डाइकोटोमसली ब्रांच्ड। तो डाइकोटोमसली जो ब्रांच्ड है वो साइलोफाइट्स के मेंबर भी होते हैं। तो जैसे साइलोफाइटा जो है, तो साइलोफाइटा भी डाइकोटोमसली ब्रांच्ड होता है, तो इसका प्लांट साइलोफाइट से मिलता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि एक तरह से जो Cladoxylon है ये साइलोफाइटा का मॉडिफाइड मेंबर है, साइलोफाइटा का ये मॉडिफाइड मेंबर है। अब हम इसका इसके आगे के बारे में यदि हम बात करें तो Cladoxylon की लगभग अभी तक छह प्रजातियों के बारे छह प्रजातियों को खोजा जा चुका है। ये देखो, ये इसका डाइकोटोमसली ब्रांच्ड स्टेम जो कि किसी रॉक पर बना हुआ दिख रहा है। इसको जो है, इसकी जो प्रजातियाँ हैं, ऐसा समझा जाता है कि ये संभवतः मध्य डिवोनियन, मिडिल डिवोनियन पीरियड काल में पाई जाती थी। और सबसे पहले ड्राउसलैंड, ड्राउसेल और और वेटलैंड, ड्राउसेल एंड वेलैंड ने Cladoxylon को डिवोनियन युग की चट्टानों से प्राप्त किया। और जब इन्होंने जिन चट, जैसे ये चट्टान पर आपको फॉसिल प्लांट दिख रहा है ना, बिल्कुल इसका एक्सप्रेशन दिख रहा है, इसी तरह से इसको ढूंढा गया और मिला। और ये ये एस्ट्रोजाइलॉन, एस्ट्रोजाइलॉन एक टेरिडोफाइट है, उसके साथ ही पाए गए थे। और इसके जो है सिर्फ स्टेम के बारे में ये पता पड़ा कि ये डाइकोटोमसली ब्रांच था और इसकी जो लीव्स थी वो लीव्स मेगाफिलस लीफ हैं। कैसी है? मेगाफिलस लीव्स, मतलब बहुत बड़ी बड़ी लीव्स हैं। लीव्स कैसी हैं? बहुत बड़ी बड़ी हैं। अच्छा, इनके जो पौधे होते थे वो बहुत ज़्यादा लंबे नहीं होते थे। Cladoxylon के जो पौधा होता था ये बहुत ज़्यादा लंबा नहीं होता था और इनमें जो शाखाएं पाई जाती थी वो भी ऐसे डाइवर्जेंस मतलब फैली हुई दिखाई देती थी। चूँकि Cladoxylon की शाखाएं डाइकोटोमसली ब्रांच थी, ये द्विशाखित होता था, अर्थात एक, एक शाखा से दो शाखा बन जाती थी और इन शाखाओं पर ही पत्तियां उत्पन्न होती थी और पत्तियों के ऊपर ही जो फर्टाइल लीफ होती थी, फर्टाइल लीफ पता है ना आपको, मेगाफिलस लीफ थी, फर्टाइल लीफ थी, इसका मतलब क्या है कि इसमें पीछे की तरफ <coughs> लीफ में पीछे की तरफ अपोजिट साइड में <coughs> इसमें स्पोरेंजियम डेवलप हो जाते थे। और जो स्पोरेंजिया हैं वो स्पोरेंजियम बिल्कुल ऐसे एक सीध में एक साथ लगे हुए रहते थे। इसकी यदि हम लीफ की ही बात करें, जो पत्तियां होती थी, तो जो Cladoxylon की स्पीशीज़ वैज्ञानिकों ने बताई तो उनके अनुसार इसमें दो प्रकार की पत्तियां पाई जाती थी। पहला एक तो एक थी <coughs> स्टेराइल लीफ।
स्टेराइल लीफ मतलब हम स्टेराइल लीफ उसको कहते हैं जिसमें कि रिप्रोडक्टिव पार्ट डेवलप नहीं होता। <coughs> मतलब जहाँ पर रिप्रोडक्टिव पार्ट नहीं बनेगा हम उसको क्या कहेंगे? स्टेराइल लीफ, बंद पत्तियाँ। और जिनमें स्टेराइल, जिनमें कि रिप्रोडक्टिव पार्ट या स्पोरेंजियम बन जाएगा वो होंगी आपकी फर्टाइल लीफ। वो क्या होंगी? फर्टाइल लीफ। तो इसमें दोनों तरह की लीफ बताई गई हैं, एक स्टेराइल लीफ और एक फर्टाइल लीफ। तो जो फर्टाइल लीफ है उसका थोड़ा सा मॉर्फोलॉजिकली उसका आकार अलग होगा और जो स्टेराइल लीफ है उसका भी आकार थोड़ा बहुत अलग होगा। तो जो स्टेराइल लीफ है वो वेज शेप, वेज शेप से मतलब थोड़ी सी ऐसी ऊपर से चौड़ी हो जाती थी, चौड़ी थी और नीचे से सकरी थी। और जो फर्टाइल लीफ है, फर्टाइल लीफ अधिकतर तने के ऊपरी भाग में विकसित हो रही हुई। कहाँ पर विकसित हुई? तने के ऊपरी भाग में। जैसे ये है तो इसमें ये तो है इसकी फर्टाइल लीव्स और ये बाकी जो है ये डार्क कलर की जो दिख रही है ये स्टेराइल लीफ है। मतलब स्टेराइल लीफ में कोई भी रिप्रोडक्टिव पार्ट निर्मित नहीं होगा। अब इसकी जो फर्टाइल लीफ है उसमें बेसल पार्ट में नीचे की तरफ पीटियोल, जो पीटियोल पाया जाता था पर्णवृंत, वो सकरा होता था, पतला होता था और ऊपरी सिरे पर जो पत्तियां हैं वो चौड़ी फेन के शेप की। तो जो फर्टाइल लीफ है वो फेन शेप है और स्टेराइल लीफ वेज शेप है। तो जो फर्टाइल लीफ है वो कैसी है? उनका पंखे के समान की आकार है, पंखे चौड़े, पंखे के समान फेन शेप। और ये इन पत्तियों की प्रत्येक सिरे के अंत में, टर्मिनल पॉइंट पर, इसमें ऊपर की तरफ टर्मिनल पॉइंट पर स्पोरेंजियम उत्पन्न होती थी और उसमें स्पोरेंजियम पाए जाते थे। उसमें क्या पाए जाते थे? स्पोरेंजियम। तो ये इसकी पत्तियों के बारे में हमने बात की और हमने इसके एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी, इसकी बाह्य संरचना के बारे में बात की। तो जो इसकी बाह्य संरचना है, आपको बता दें कि इसकी जो बाह्य संरचना है उसके एक जो इसमें विशेष बात आई थी कि ऐसा वैज्ञानिकों द्वारा कहा गया है कि Cladoxylon संशोधित साइलोफाइटा का प्रारूप है, अर्थात साइलोफाइटा की प्रजातियों से ही ये शायद विकसित हुआ होगा, क्योंकि साइलोफाइटा जैसे साइलोटम में या जो साइलोफाइट्स के मेंबर हैं उनमें डाइकोटोमसली ब्रांच जैसे राइनिया और साइलोटम ये द्विभाजित शाखित होते हैं। तो इसमें भी ये भी हमारा Cladoxylon जो हम पढ़ रहे हैं ये भी <clears throat> इसका जो स्टेम है वो डाइकोटोमसली डिवाइड है। तो हम इस आधार पर इस बात की को कह सकते हैं कि ये प्लांट साइलोटम से विकसित हुआ होगा। और चूँकि इसकी लीफ जो है, इसकी पत्तियाँ बहुत बड़ी हैं, बड़ी थी, मेगाफिलस लीफ थी, तो मेगाफिलस लीफ जो है वो फिलिकोफाइटा का मुख्य लक्षण है या टीरोफाइटा का मुख्य लक्षण है। तो इसलिए ये कथन भी बिल्कुल सही है कि जो Cladoxylon है ये फर्न प्रजाति का सबसे अधिक पुराना प्लांट हो सकता है। अब अभी जो है जैसे अभी आप लोग के कोर्स में टेरिडियम है और फर्न में आपका टेरिस है, तो इन सब में भी मेगाफिलस लीफ पाई जाती है क्योंकि ये सब फिलिकोफाइटा के सदस्य हैं। और टीरोफाइटा या फिलिकोफाइटा के जो मेंबर्स हैं वो भी अभी हैं, लेकिन Cladoxylon जो है ये बहुत पहले कब अपर डिवोनियन काल में पाया जाता था। और चूँकि इसकी पत्तियाँ अभी पाए जाने वाले फर्न के समान हैं तो हम ये बात बिल्कुल कह सकते हैं कि ये सर्वाधिक पुरातन फर्न प्रजाति का मेंबर है। तो हमने Cladoxylon की बाह्य संरचना के बारे में बात की, तो इसके जो मुख्य लक्षण आ रहे हैं वो हम डिस्कस कर चुके हैं। इसमें एक और पॉइंट है कि ये जो है होमोस्पोरस कंडीशन शो करता है। होमोस्पोरस कंडीशन मतलब समबीजाणुकता प्रदर्शित करता है, और समबीजाणुकता जब समबीजाणुकता प्रदर्शित।